जैसे कबीर ने कहा था, बुरा जो देखण मैं चला, बुरा ना मिलिया कोई, जो मन खोजा आपना, मुझसे बुरा ना कोई। इसका मतलब समझ आ रहा है? हम वो खोने से डरते हैं जो है ही नहीं। आपने वो सुना है मेरा जो मैंने एक पोइट्री लिखी थी छोटी सी, खुद को खोकर खुद को पालूंगा। किसको खोया आपने और क्या पाया? इसी एक्सपीरियंस को जब आप गहरा करते चले जाओगे तो ये एफर्टलेसली होने लग जाएगा। बट यहां पर फर्क क्या है, और पूरी तरह से जब आप लिबरेट हो जाओगे उसमें क्या डिफरेंस है? छोटा सा डिफरेंस है। अभी हम सब यहां पर ढोंग कर रहे हैं अपनी याददाश्त को खोने का, जो कुछ देर के लिए आप कर सकते हो, लेकिन फिर वो पास्ट आकर के आपको पकड़ लेगा और फ्यूचर क्रिएट हो जाएगा। जैसे ही पास्ट में ध्यान गया, फ्यूचर ऑटोमेटिकली क्रिएट हो गया। फ्यूचर में ध्यान गया, पास्ट ऑटोमेटिकली क्रिएट हो गया। तो लिबरेशन में क्या फर्क है? जब आप पूरी तरह से इन चीजों को समझ जाओगे और अंदर तक जा करके गड़ जाओगे, क्या फर्क होगा? मेमोरी पड़ी रहेगी, याददाश्त पड़ी रहेगी, लेकिन आपका ध्यान वहां से हट करके यहां आ जाएगा। 24/7 you will be there in the present moment. अब ऐसा नहीं है वो याददाश्त मर गई, उस याददाश्त में से इस वक्त जिस चीज की जरूरत होगी वो आप नहीं जाओगे वहां पे जाकर के लेकर के नहीं आओगे, आप उसके बारे में सोचोगे नहीं, वो अपने आप वहां से निकल करके आपके सामने आ जाएगी। इस प्रेजेंट मोमेंट में गड़े रहना, इसी को बोलते हैं स्थिर प्रज्ञा। प्रज्ञा मतलब विजडम, स्थिर, क्योंकि इसके अलावा और कुछ है ही नहीं। पास्ट में जाकर के आप कुछ बदल सकते हो? नहीं कर सकते। फ्यूचर में जा सकते हो, जी सकते हो फ्यूचर में, प्रेडिक्ट कर सकते हो फ्यूचर को? नहीं कर सकते। तो बचा क्या? आप चाहो भी तो पास्ट और फ्यूचर में नहीं रह सकते। You don't have a choice. या तो ऑप्शन होता तब समझ आता, चलो यार इन तीनों में से एक को चूज कर लो। You do not have an option. तो आपको सिर्फ प्रेजेंट मोमेंट में रहना सीखना है, जो किसी स्कूल में किसी कॉलेज में नहीं सिखाया जा रहा। उसका जवाब सिर्फ स्पिरिचुअलिटी में है। वो जवाब कहां मिलेगा? भगवत गीता में मिलेगा, वेदों में मिलेगा, उपनिषद में मिलेगा, कुरान में मिलेगा, बाइबल में मिलेगा और ऐसी हजारों बुक्स में मिलेगा। और जब तक आप ये नहीं सीखते, इस दुनिया में कुछ भी बना लो, वो कब पास्ट हो जाएगा पता भी नहीं लगेगा।
भागते रहेंगे, ये चाहिए, वो चाहिए, वो चाहिए, वो चाहिए, वो चाहिए, पता भी नहीं लगेगा कब जाकर के शीशा देखेंगे, बाल सफेद होना शुरू हो जाएंगे, पता भी नहीं लगेगा। भागे जा रहे हैं, भागे जा रहे हैं, भागे जा रहे हैं, एक दिन इतना देर हो जाएगी कि हमें समझ आएगा कि यार ये सब भाग करके जो बनाया वो किसके लिए बनाया, पीछे छोड़ के जाने के लिए, किसके लिए भाई, कौन है? भूतकाल मतलब भूत, भूत मतलब जो है ही नहीं, भूत मतलब that which does not exist, जो है ही नहीं, उसको पकड़ोगे तो क्या क्रिएट होगा? भविष्य, अगेन जो है ही नहीं। सब कुछ माइंड में है, दोनों ही चीजें माइंड में है, दोनों एक दूसरे के बिना एग्जिस्ट नहीं कर सकती। एक को भी छोड़ दो, दूसरा अपने आप छूट जाएगा। प्रेजेंट मोमेंट में रहना सीखना है, यही स्पिरिचुअलिटी है, ये मेडिटेशन का लास्ट गोल है। अगर इस गोल को हम ना समझे और मेडिटेशन करते करते यहां पे लाइट्स देखने की कोशिश करें, समाधियों में जाने की कोशिश करें, पुनर्जन्म देखने की कोशिश करें, यहां जाएं वहां जाएं, क्या फायदा? उससे अच्छा तो एक मटेरियल आदमी है, मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में जो आदमी है वो कम से कम उसको दिख तो रहा है जिसके पीछे वो भाग रहा है। जो स्पिरिचुअल आदमी है और मेडिटेशन में ऐसी उल्टी सीधी जगहों पे भाग रहा है, उसे तो पता ही नहीं वो जा कहां रहा है। सपनों की दुनिया में कभी स्वर्ग देख रहा है, कभी नर्क देख रहा है, कभी ये देख रहा है, कभी वो देख रहा है, क्या फायदा? समझ गए? मेडिटेशन का लास्ट गोल क्या है? इमेजिनेशन से बाहर निकलना। Past is an imagination, future is an imagination, present moment में खड़े रहना। बुद्ध से भी जब लोगों ने पूछा तो उन्होंने क्या कह करके छोड़ दिया, उन्होंने कोई कॉन्सेप्ट्स नहीं बताए, नहीं तो लोग बड़ी अच्छी अच्छी वो चीजें बना देते हैं कि एनलाइटनमेंट का मतलब है स्वर्ग होगा, ये होगा, वो होगा। नहीं, उन्होंने सिंपल एक लाइन में बोला, the end of suffering, that is enlightenment. So simple, मतलब दुखों का अंत, जब सारे दुख खत्म हो जाएंगे। दुख कब खत्म होंगे? जब पास्ट खत्म हो जाएगा, या ये कहो पास्ट से अटैचमेंट खत्म हो जाएगा। सो सिंपल, पास्ट रहेगा, पास्ट है, पास्ट से अटैचमेंट नहीं। माइंड भागता भी है पास्ट में, तो मैं खड़े होकर के उस माइंड को देखता हूं, हंसता हूं, कहता हूं भाग बेटा भाग, कितना भागेगा, मैं यहीं खड़ा हूं, मैं नहीं आ रहा तेरे साथ, भाग। माइंड डर जाता है, या तो गायब हो जाता है या वापस प्रेजेंट में आ जाता है। माइंड फ्यूचर में भागता है, भाग बेटा, जाना, कहां जाएगा, किसको पकड़ेगा, क्या पाएगा, पाके दिखा, नहीं पा पा रहा, आजा वापस आजा, वहां कुछ है ही नहीं पाने को, ना वहां कुछ है ना यहां कुछ है, यहां है ना, आजा बेटा माइंड यहां पे आकर के देख इस दुनिया को और बता कौन किससे अलग है। सिर्फ एक गलतफहमी हो गई है इस पास्ट कहानी की वजह से कि हम सब एक दूसरे से अलग अलग हैं। कोई अलग नहीं है, कोई अलग नहीं है, ना साइंटिफिकली हम एक दूसरे से अलग हैं, ना स्पिरिचुअली हम एक दूसरे से अलग हैं। सिर्फ माइंड के लेवल पे, अपनी इमेजिनेशन के लेवल पे हम एक दूसरे से अलग हो रहे हैं और खुद ही सफर कर रहे हैं।
जिस दिन आपको यह ज्ञान हो गया, इसको बोलते हैं आत्मज्ञान, जिस दिन आपको यह ज्ञान हो गया कि हम सब एक हैं, कहीं कुछ अलग है ही नहीं। अभी जैसे ही हमारी याददाश्त गई तो वही जो मेरे अंदर से देख रहा है वही आपके अंदर से देख रहा है, वही जो मेरे अंदर से सुन रहा है वही आपके अंदर से सुन रहा है। वो एक ही धागा है जिसने हम सबको पिरोया हुआ है। एक्सपीरियंस किया अभी आप में से कुछ लोगों ने कुछ सेकंड्स के लिए? जरूरी नहीं है एक मिनट के लिए, दो मिनट के लिए किया, कुछ सेकंड्स के लिए एक्सपीरियंस किया जब सही में आप अपने आप को भूल गए थे और सिर्फ देख रहे थे चीजों को? किया किसी ने एक्सपीरियंस? बहुत सारे लोगों ने किया। यही एनलाइटनमेंट है। Enlightenment is not a point, it's a conscious choice of every single moment. For example, आपकी चॉइस है कि मुझे ये स्टेट समझ नहीं आ रही, ये वाली स्टेट प्रेजेंट मोमेंट की, भाई मुझे तो पास्ट में ही मजा आ रहा है, सोच सोच करके या तो खुश होते रहो या दुखी होते रहो, या फ्यूचर में मजा आ रहा है। और जो लोग स्थिर होते चले जा रहे हैं उनमें क्या फर्क है? उन्हें ना वहां मजा आ रहा है ना यहां मजा आ रहा है, उन्हें यहां मजा आ रहा है।